हेलो दोस्तों, मैं अंकित मिश्रा स्वागत करता हूं अपने इस लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे शक शासकों के बारे में कि शक शासक हमारे भारत पर किस तरह से आक्रमण करते हैं और हमारे भारत में उनको आने पर जो है क्या-क्या परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। सारी जानकारी दोस्तों पूरी कहानी के साथ हम लोग जो है बात करेंगे इस टोटली वीडियो में। तो वीडियो में काफ़ी मज़ा आने वाला है, वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इसके पहले वाले वीडियो में हमने बात किया था दोस्तों ग्रीक अटैकर्स के बारे में कि हमारे भारत देश पर जो यूनानी जो है शासक थे वो किस तरह से आक्रमण किए थे और उनके आने से हमारे भारत के देश में क्या-क्या चेंजेस आए थे, हमारे जो है भारत की संस्कृति में परिवर्तन हुआ था, हमारे भारत के कानून और जो है प्रशासनिक व्यवस्था में बहुत ज़्यादा परिवर्तन देखने को मिला था। ये सारी जो है बातें हमने इसके पहले वाली वीडियो में बात की थी। आज हम लोग बात करेंगे शक शासक के बारे में। तो दोस्तों सभी को पता है हम लोग Lucent_gk की जो किताब होती है उसको बहुत ही अच्छे वे में फ्लो चार्ट, बिल्कुल इस तरह से फ्लो चार्ट व डायग्राम की हेल्प से पढ़ रहे हैं। आज हमारा लेक्चर नंबर 49 होने वाला है। 48 वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर रखा हूं। तो ये अध्याय 18 है, 17 अध्याय जो है हमने आपको पढ़ा रखा है। इसके पहले वाली वीडियो में हमने विषय सूची दिखाई थी। तो ये सत जो है अध्याय 18 है, जो कि जिसका नाम है शक, यानी कि शक शासकों के बारे में हमें इसमें पढ़ना है। तो बिल्कुल कहानी के साथ पढ़ेंगे, इंटरेस्टिंग वे में काफ़ी मज़ा आएगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, समय को बर्बाद न करते हुए। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि ये पहली लाइन जो लिखी हुई है इसको पढ़िए ध्यान से कि यूनानियों के बाद मध्य एशिया से पांच शाखाओं ने भारत पर शक आक्रमण किया। तो ध्यान से देखिए, कह रहा है कि जो शक शासक थे ना वो कहाँ से आए थे पहले, तो पहले वो आए थे मध्य एशिया से आए थे और ये यूनानियों के बाद हमारे भारत पर आक्रमण करते हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे सबसे पहले आक्रमण कौन करता है, तो सबसे पहले आक्रमण करते हैं यूनानी, और यूनानी के बाद आते हैं दोस्तों शक शासक। वो भी कहाँ से आते हैं दोस्तों, मध्य एशिया से आते हैं। और वो भी पांच शाखाओं में आते हैं, एक ग्रुप में नहीं आते हैं, पांच अलग अलग ग्रुप में आते हैं, हमारे भारत पर अटैक करते हैं। एक्चुअली वो आते हैं चारागाह की खोज में। जैसे उस समय क्या था, पशुपालन चल रहा था, तो वहाँ पे जो है हरियाली बहुत ही कम थी। कहाँ पे, मध्य एशिया वाले इलाके में। तो वो चारागाह की तलाश में हमारे भारत में आते हैं और देखते हैं यहाँ पे तो जो है यूनानी जो है शासन कर रहे हैं, तो वो लोग भी क्या करते हैं, हमारे देश पर अटैक करते हैं और यहाँ पे जो है राज करते हैं। ठीक है, तो पूरी कहानी समझिएगा दोस्तों। देखिए ये हमारा अगर देखूँ तो ये मध्य एशिया वाला इलाका है और ये जो है ये भारत का इलाका है। तो अगर भारत में बात करूँ तो जो शक शासक थे ना वो कहाँ से आए थे, वो मध्य एशिया से आए थे। तो शक जो है वो मध्य एशिया से आए थे। टोटल कितनी ब्रांचेज में आए थे, टोटल पांच ब्रांचेज में दोस्तों शक शासक आते हुए आपको दिखाई देंगे। तो ये पांच ब्रांचेज किस तरह से आई थी हमारे भारत में, उसको समझने का प्रयास करेगा दोस्तों। इसमें से जो एक ब्रांच थी, पहले नंबर वाली ब्रांच, वो आकर के अफगानिस्तान वाले इलाके में बस गई। कहाँ पे बसी दोस्तों, अफगानिस्तान वाले इलाके में।
बाकी ये जो चार ब्रांचेस थी ये हमारे भारत के अलग-अलग जो है राज्यों में जा कर के घुस गए और वहाँ पे जो है क्या किया इन्होंने, अटैक किया और हमारे भारत पर राज किया। ठीक है, तो फ्लो चार्ट बना हुआ है, ध्यान से देखिए इसको एक बार समझ में आएगा आपको कि मध्य एशिया से आए थे शक, जितने भी शक शासक हैं कहाँ से आए थे, मध्य एशिया से। पांच शाखाओं में आए थे, पांच शाखाओं में, जिसमें से प्रथम शाखा जो है वो अफगानिस्तान वाले इलाके में चली गई। तो इसका तो कोई हमको टेंशन है नहीं क्योंकि ये भारत में तो आया नहीं था, अफगानिस्तान वाले इलाके में चला गया। लेकिन जो चार शाखाएं थी दोस्तों, वो चार शाखाएं हमारे भारत में आती हैं और भारत में वो जो है दो पार्ट में जो है चली जाती हैं। एक तो भारत के उत्तरी भाग में चली जाती हैं, एक भारत के पश्चिमी भाग में चली जाती है। तो ध्यान से देखिए, जैसे भारत का जो उत्तरी वाला पार्ट होगा वो ये होगा, इस वाले इलाके में दोस्तों एक जो है आपका शक शासक का एक ग्रुप जो है उत्तरी वाले जो है क्षेत्र में चला जाता है और दूसरा जो है दोस्तों आपको मिलेगा इस पश्चिमी वाले भाग में, यानी कि जो गुजरात वाला इलाका है, नासिक उज्जैन वाला इलाका है, वहाँ पे दोस्तों एक भाग आपको देखने के लिए मिलेगा। और सबसे खास बात यह है दोस्तों कि शक शासक अपने आप को क्षत्रप कहते थे, यानी कि जहाँ पे वो अपना ग्रुप जाते थे लेकर के उसका नाम एक रखते थे जिसका नाम था क्षत्रप। तो दोस्तों ध्यान से पढ़िए कि एक क्षत्रप का नाम था उत्तरी क्षत्रप, क्योंकि जो चार शाखाएं थी उसमें से दो शाखाएं उत्तर की ओर चली गई थी भारत के और दो शाखाएं पश्चिम की ओर चली गई थी। उत्तर में कहाँ कहाँ गई थी दोस्तों, तो उत्तर में तक्षशिला पे, तक्षशिला वाले इलाके में एक शाखा बसी हुई थी और एक जो है मथुरा वाले जो है इलाके में बसी हुई थी। तो दो शाखाएं थी, दोनों अलग-अलग इलाके में भारत की उत्तर दिशा में जो है क्या हुई थी, बस गई थी। और पश्चिम दिशा में तो पश्चिम क्षत्रप उसको कहते थे, जो कि नासिक और उज्जैन वाले इलाके में बसी हुई थी। ठीक है, तो इन्हीं के बारे में हमें अध्ययन करना है। इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों जो होने वाला है इलाका, वो होने वाला है उज्जैन का इलाका। तो जो उज्जैन वाला इलाका है ये गुजरात में पड़ता है आपका। गुजरात में जो उज्जैन का इलाका है, उज्जैन के पास जो है गुजरात में एक राजा रहते थे जिनका नाम था रुद्रदामन। तो यहाँ से हम पढ़ेंगे रुद्रदामन के बारे में। रुद्रदामन दोस्तों वही जो आपके गिरनार अभिलेख से संबंधित हैं। रुद्रदामन का अभिलेख जिसको माना जाता है, रुद्रदामन एक बहुत ही बड़े संस्कृत प्रेमी रहते हैं। तो संस्कृत भाषा में सबसे बड़ा अभिलेख जिसको रुद्रदामन का अभिलेख या जूनागढ़ अभिलेख भी बोलते हैं, उन्होंने जो है क्या किया था, बनवाया था। तो इनके बारे में पूरा डिटेल पढ़ेंगे और बारी-बारी हम लोग मथुरा के शासक के बारे में कुछ जानकारी लेंगे, नासिक के शासक के बारे में कुछ जानकारी लेंगे और जो सबसे इंपॉर्टेंट है उज्जैन के शासक जो कि रुद्रदामन थे, उनके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे कि इन्होंने क्या-क्या काम किया। तो ये आपका एक फ्लो चार्ट बन गया दोस्तों। तो देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन ये बनेगा कि जो शक आक्रमणकारी हमारे भारत में आए थे वो क्यों आए थे, क्यों आक्रमण किए थे। तो आपका आंसर होगा चारागाह की खोज में आए थे और आक्रमण किए थे। तो चारागाह की खोज में कहाँ से आए थे दोस्तों? मध्य एशिया वाले इलाके से आए थे और ये यूनानी के बाद आए थे। किस तरह से आए थे? पांच शाखाओं में आए थे। वो पांच शाखाओं में से एक शाखा चली गई थी अफगानिस्तान वाले इलाके में। चार शाखाएं दोस्तों हमारे भारत पर आके अटैक करती है, उसमें से भी चार शाखाओं में से भी दो शाखाएं उत्तर वाले पार्ट में चली जाती हैं हमारे भारत के, और दो शाखाएं जो है वो आपके वेस्टर्न पार्ट में चली जाती हैं। उत्तर वाले पार्ट में जो जाती हैं तो एक शाखा तक्षशिला वाले इलाके में जाती है, दूसरी मथुरा वाले में, तीसरी जो है जो आपकी पश्चिमी भाग में जाती है वो नासिक और उज्जैन वाले भाग में जाती है। ठीक है, तो ये आपका फ्लो चार्ट बनी है कि हमें पढ़ना किस तरह से। तो आज की वीडियो का टॉपिक इसी तरह से रहने वाला है। हम लोग पढ़ेंगे मथुरा के शासक के बारे में कुछ बातें, नासिक के शासक के बारे में कुछ बातें और उज्जैन के शासक के बारे में कुछ बातें करेंगे। तक्षशिला वाले से हमें कोई दिक्कत नहीं थी, तक्ष तक्षशिला जो है हमारे भारत के बिल्कुल किनारे वाले इलाके में पड़ता था। तो ये तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसको हम लोग बारी बारी से पढ़ते हैं दोस्तों। इसका आप स्क्रीनशॉट लीजिए, टेक स्क्रीनशॉट वन टू थ्री। हाँ तो दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं शक शासकों के बारे में। तो सबसे पहला जो है टॉपिक है आपका मथुरा के शक शासक ने क्या क्या किया है उसके बारे में देखेंगे हम लोग। उसके बाद हम लोग देखेंगे नासिक के शक शासक के बारे में, उसके बारे में जानकारी लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग मथुरा के शक शासक के बारे में जो है क्या क्या बातें आपको ध्यान रखनी है, ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों कि मथुरा का प्रथम शक शासक राजौल था तथा अन्य महत्वपूर्ण शासक सोडास था। तो ये दो नाम अपने जहन में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है पेपर में कि प्रथम शक शासक जो कि मथुरा का था वो कौन था, तो आप आंसर करेंगे राजउल। और अन्य महत्वपूर्ण शासक में सोडास था। तो नॉट टू मच इंपॉर्टेंट, लेकिन एक बार आप इस चीज़ों को देख लीजिएगा। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है वो जो है अब लिखा गया है उसको ध्यान से पढ़िएगा। समय चल रहा था अट्ठावन बीसी यानी कि अट्ठावन ईसा पूर्व, और इस समय एक बहुत ही बड़ी घटना हुई थी दोस्तों, उसके बारे में आपको जानकारी जरूर लेनी है। तो मथुरा का जो शक शासक होता है पहले वो मालवा वाले क्षेत्र में जाकर के रहता है, लेकिन दोस्तों चूंकि हमारे भारत पर शक शासक जो है दूसरे देश से आए हुए थे, तो हमारे देश के एक शासक रहते हैं जो कि उज्जैन के रहते हैं, जिनका नाम रहता है विक्रमादित्य। क्या नाम रहता है दोस्तों? विक्रमादित्य। तो विक्रमादित्य जाते हैं मथुरा के शक शासक को पराजित करते हैं और उनको जो है हमारे भारत से खदेड़ देते हैं। तो वही उसी के खुशी के उपलक्ष्य में जो है दोस्तों विक्रम संवत की शुरुआत होती है। तो आपसे क्वेश्चन बनेगा कि किस सन में विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी, तो अट्ठावन बीसी में, अट्ठावन ईसा पूर्व में। ध्यान से पढ़िएगा, सारी चीजें लिखी गई है। अट्ठावन ईसा पूर्व में उज्जैन के शासक विक्रमादित्य, क्या नाम रहता है इनका दोस्तों? विक्रमादित्य ने पराजित करके खदेड़ दिया था किसको? मथुरा के शक शासक को। और इसी शकों पर विजय की उपलक्ष्य में हम क्या मनाते हैं दोस्तों? विक्रम संवत की शुरुआत होती है। विक्रम संवत एक डेट शीट है। जैसे इस समय हम लोग कौन सा कैलेंडर फॉलो करते हैं? ग्रेगोरियन कैलेंडर फॉलो करते हैं, जो कि ईसाई संवत से रिलेटेड है। हिंदू का अपना अलग जो है एक कैलेंडर होता है, मुस्लिम का एक अलग होता है। जैसे मुस्लिम जो है आपके जो है मुहर्रम को अपना जो है नया वर्ष मनाते हैं, उसी तरह से हिंदू जो है अपना शुक्ल पक्ष नवमी के दिन अपना जो है नया दिवस मनाते हैं। उसी तरह से दोस्तों विक्रम संवत भी है और उसी तरह से जो है सारे जो है आपके मनाए जाते हैं। अभी तो पूरे भारत में फ़िलहाल फर्स्ट जनवरी को जो है हैप्पी न्यू ईयर मनाया जाता है। तो ईसाई धर्म की जो है हमारे विश्व में जो है संख्या ज़्यादा है, इसी वजह से जो है ईसाई धर्म की प्रधानता ज़्यादा है। इसी वजह से भारत में ईसाई धर्म यानी कि फर्स्ट जनवरी भी अभी भी लोग क्या करते हैं, मनाते हैं। तो कुछ लोग शुक्ल पक्ष भी मनाते हैं, कुछ लोग मुहर्रम भी मनाते हैं। तो अकॉर्डिंग टू जैसे आप मनाना चाहें आप उस तरह से मना सकते हैं, जिस भी धर्म से आप बिलोंग करते हैं। तो आपसे क्वेश्चन ये बनेगा दोस्तों कि किस सन में विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी? तो अट्ठावन बीसी में। और क्यों हुई थी दोस्तों? मथुरा के शक शासक को उस दिन पराजित किया गया था। किसके द्वारा? उज्जैन के शासक विक्रमादित्य के माध्यम से। तो मथुरा के शक शासक में आपको बस इतनी ही बातें याद रखनी है दोस्तों कि प्रथम शासक राजोल था, महत्वपूर्ण शासक सुडास था और विक्रम संवत की शुरुआत इसी शासकों को हराने पर हुई थी, तो शक शासकों। आगे आप चलेंगे, पढ़ेंगे कुषाण वंश में, वहां पे शक संवत आता है। जैसे यहाँ पे विक्रम संवत आया है, वैसे ही कुषाण वंश में मैं आपको पढ़ाऊंगा शक संवत, जो कि अठहत्तर बीसी में शुरुआत होती है। इसकी शुरुआत होती है दोस्तों अट्ठावन बीसी में और शक संवत की शुरुआत होती है अठहत्तर बीसी में। क्यों होती है दोस्तों? कुषाण वंश के एक राजा रहते हैं जिनका नाम रहता है कनिष्क, और कनिष्क जो है क्या करते हैं, शकों को भगा देते हैं। जब आप पढ़ेंगे दोस्तों आगे चल के कुषाण वंश, तो कुषाण में क्या होता है, कुषाण वंश आता है हमारे भारत पर अटैक करता है, कुषाण के लोग अटैक करते हैं और वो जो है शक शासकों पर अटैक करते हैं, शक शासकों को मार करके भगा देते हैं। और जब भगाते हैं तो उसकी खुशी में शक जो है संवत की स्थापना होती है। तो ध्यान ये देने वाली बात है, दोनों इंटरेस्टिंग बात ये है कि यहाँ भी शक शासक हार जाता है तो मनाया जाता है विक्रम संवत, क्योंकि विक्रम विक्रमादित्य जो है हराते हैं, और वहाँ पे कुषाण वंश में कनिष्क जो है शकों को हराता है तो वहाँ पे शक संवत होता है। ठीक है, तो दोनों जगह शक ही हारते हैं। तो वो मैं पढ़ाऊंगा इसके बाद वाली वीडियो में, जब मैं बताऊंगा कुषाण जो है किस तरह से कुषाण वंश चलता है हमारे जो है देश में। ठीक है, तो ये आपको याद रखना था मथुरा के शक शासक के बारे में। बात करते हैं नासिक के शक शासक के बारे में, तो ज़्यादा इसके बारे में नहीं जानकारी लेनी हमें, कुछ दो तीन बातें हमें ध्यान देनी है कि इसका एक अन्य नाम भी हुआ करता था। जिस तरह से आपके शासक वहाँ के जो भी आए थे हमारे देश में शक शासक, वो क्षत्रप कहते थे, उसी तरह से नासिक के जो शक शासक थे वो क्षहरात शक बोलते थे अपने आप को। क्या बोलते थे दोस्तों? क्षहरात शक जो है इसका एक अन्य नाम था, तो ये ध्यान रखिएगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है, जो इंपॉर्टेंट रहेगा मैं आपको उसको बता दूंगा। तो इंपॉर्टेंट ये है, इसको आप ध्यान से देखिए, और इसको मैं पढ़ाया भी हूँ दोस्तों कि गौतमी पुत्र सातकर्णी जो कि आंध्र सातवाहन के एक शासक रहते हैं, वो उस समय एक शक शासक नहपान जिसका नाम रहता है। अब वो नहपान जो है वो कौन से शासक होते हैं? वो नासिक के शक शासक होते हैं। उनकी जो है हत्या कर देते हैं कौन? जो है गौतमी पुत्र सातकर्णी जो कि आंध्र सातवाहन से है, वो नहपान की हत्या करके वहां के शक शासकों का अंत कर देते हैं। तो देखिए एक चीज़ देखिएगा यहाँ पे कि हमारे भारत में शक शासक आए तो, लेकिन वो ज़्यादा दिन तक नहीं रहे, उनको जो है किसी न किसी थ्रू मार दिया गया। जैसे मान लीजिए मथुरा के शक शासक थे तो विक्रा विक्रमादित्य भगा दिए। नहपान जो थे वो नासिक के शक शासक थे तो गौतमी पुत्र सातकर्णी जो कि आंध्र सातवाहन का जो है शासक था वो उनको हरा दिया। उसी तरह से अभी आगे आप चलेंगे दोस्तों तो रुद्रदामन है, उनको भी जो है किसी तरह से वो भी क्या हो जाएंगे, हट जाएंगे। आपका जो है तक्षशिला वाला इलाका तो किनारे है ही है ही, पांच शाखाओं में से एक शाखा अफगानिस्तान में पहुंच गई है। मतलब धीरे धीरे शक जो है शक शासकों का क्या हो जाएगा, अंत हो जाएगा। उसके बाद जो है हमारे देश में किसका आएगा वंश, कुषाण वंश का। तो नासिक के बारे में भी आपने देख लिया। नासिक के बारे में एक ही बात इंपॉर्टेंट है कि नासिक के एक शासक होते हैं जिनका नाम नहपान होता है, उनकी हत्या कर दी जाती है गौतमी पुत्र सातकर्णी के द्वारा, जो कि मैंने पढ़ा रखा है इसके पहली वाली वीडियो में जब मैं पढ़ा रहा था आंध्र सातवाहन साम्राज्य के बारे में। तो ये हमारा जो है दोनों टॉपिक क्लियर हो गया। अब जो बचता है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो कि आपके उज्जैन के शासक रहते हैं जिनका नाम रहता है रुद्रदामन। तो अगर आपसे कोई पूछे कि शक शासकों में सबसे महत्वपूर्ण शासक कौन था, तो उसका नाम था रुद्रदामन, और उसके बारे में पढ़ना तो बहुत ही जरूरी है। तो उसके बारे में हम बात करते हैं। देन हम बात करेंगे Pahlav vans के बारे में। तो इसी वीडियो में हम Pahlav vans को भी क्लियर कर देंगे और शक वंश को भी क्लियर कर देंगे। अध्याय अट्ठारह जो है हमारा क्लियर हो जाएगा। देन हम आगे बढ़ जाएंगे अध्याय उन्नीस पे कुषाण वंश के बारे में अच्छे से जो है सारी चीज़ों को पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, टेक स्क्रीनशॉट वन टू थ्री। हाँ तो दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं जो कि सबसे महत्वपूर्ण शासक थे उज्जैन के शासक रुद्रदामन के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चंस बनते भी हैं। विशेष करके क्वेश्चन ये बनता है कि जूनागढ़ अभिलेख या फिर रुद्रदामन का अभिलेख किस शासक से संबंधित है, तो शक शासक रुद्रदामन से संबंधित है। तो ध्यान से दो, दोस्तों देखिएगा कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला चीज़ आपसे पूछा जा सकता है कि उज्जैन के शक शासकों का अन्य नाम क्या था, तो कादर्मक शक बोलते थे। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप स्किप कर सकते हैं। तो अन्य नाम बस ध्यान में रखिएगा, कादर्मक शक बोलते थे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जानकारी आपको तीन चीज़ें जरूर लेनी है शासक के बारे में, उज्जैन के शक शासक के बारे में। अगर पूछेगा आपसे प्रथम शक शासक कौन थे, तो उनका नाम था चष्टन। क्या नाम था दोस्तों? चष्टन। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट इसमें है महत्वपूर्ण शासक, तो रुद्रदामन। तो आपसे क्वेश्चन बनेगा इस तरह से कि रुद्रदामन जो थे वो किस शासकों से संबंधित थे? शक शासकों से, यूनानी शासकों से, कुषाण शासकों से, पहलव शासकों से। तो आप ऑप्शन मारेंगे शक शासकों से। तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अच्छा, अगर आपसे पूछे दोस्तों अंतिम कौन से शासक थे, तो रुद्र सिंह तृतीय। तो इंपॉर्टेंट यही है महत्वपूर्ण शासक, तो रुद्रदामन आप याद रखेंगे। बाकी एक बार आप इसको ओवरव्यू कर सकते हैं। रुद्रदामन के बारे में कुछ जानकारी लेते हैं दोस्तों। देखिए रुद्रदामन जो थे ना, ये संस्कृत के बहुत ही बड़े प्रेमी थे। संस्कृत पढ़ना और लिखना इनको बहुत ही अच्छा लगता था, मतलब कह सकते हैं ना कि संस्कृत के बहुत लगाव रखते थे। और संस्कृत भाषा में ही दोस्तों सबसे पहले इन्होंने एक अभिलेख तैयार करवाया, जिसको बोलते हैं रुद्रदामन का अभिलेख, गिरनार अभिलेख, जूनागढ़ अभिलेख। ये तीन चार नाम जो हैं आपको याद होने चाहिए। जूनागढ़ अभिलेख और गिरनार का अभिलेख किसने बनवाया था? रुद्रदामन में बनवाया था। और ये जो है अभिलेख था, ये सबसे पहले संस्कृत भाषा का सबसे बड़ा अभिलेख था। और संस्कृत भाषा में इसके पहले जो अभी अभिलेख होते थे वो प्राकृत भाषा में हुआ करते थे, लेकिन यह अभिलेख दोस्तों संस्कृत भाषा में सबसे बड़ा अभिलेख माना जाता है। और, और रुद्रदामन की जानकारी भी इसी अभिलेख से मिलती है। भाई आपको पता है कि हमारे इतिहास में जानकारी कैसे मिलती है? किताबों से मिलती है, या तो कुछ आपको साक्ष्य मिलेंगे जिसको पुरातात्विक संबंधी साक्ष्य बोलते हैं, वहाँ से कुछ जानकारी मिलेगी। सिक्के मिलेंगे तो सिक्के पे जो है राजाओं का नाम लिखा हुआ मिलेगा, वहाँ से हमें जानकारी मिलती है। तो इन्हीं सब के थ्रू हमें क्या मिलती है, इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। कोई इतिहास को देखा नहीं है तो इसी तरह से हम चीज़ों को पढ़ सकते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि रुद्रदामन की इंफॉर्मेशन किस अभिलेख से मिलती है, तो जूनागढ़ अभिलेख, गिरनार अभिलेख से मिलती है। किसने बनवाया था? रुद्रदामन में बनवाया था। और ये संस्कृत का सबसे बड़ा अभिलेख है। तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट काम किया था रुद्रदामन में, रुद्रदामन ने काम किया था, वो क्या किया था उसको देखें तो सुदर्शन झील का पुनः निर्माण करवाया था। अब दोस्तों ये सुदर्शन झील क्या है, तो मैं जब पढ़ा रहा था आपको मौर्य साम्राज्य, तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है मौर्य साम्राज्य के संस्थापक होते हैं, वो जो है इस सुदर्शन झील का को बनवाते हैं। और उस सुदर्शन झील को उनका जो नाती होता है जिसका नाम अशोक होता है, चंद्रगुप्त के बेटे होते हैं उदयन, उदयन का बेटा होता है अशोक, अशोक जो है इसका पुनः निर्माण करवाते हैं सुदर्शन झील का। और एक बार फिर से जब शक शासक आते हैं तो उसमें रुद्रदामन भी क्या करता है, इस सुदर्शन झील का पुनः निर्माण करवाता है। तो दोस्तों रुद्रदामन के बारे में दो बातें आप याद रखेंगे कि ये संस्कृत का बहुत बड़ा प्रेमी था, इसलिए इसने जूनागढ़ अभिलेख, गिरनार अभिलेख बनवाया था, जो कि संस्कृत का सबसे बड़ा अभिलेख है। दूसरी बात याद रखेंगे दोस्तों कि यह जो है जूनागढ़ यानी कि जो गुजरात वाले इलाके में एक झील है जिसका नाम है सुदर्शन झील, इसका पुनः निर्माण करवाया था। और इस झील को पहले जो है बनवाते हैं चंद्रगुप्त मौर्य, उसका पुनः निर्माण करवाते हैं अशोक, अशोक के बाद फिर दोबारा निर्माण करवाते हैं कौन? रुद्रदामन। तो आई होप ये रुद्रदामन के बारे में आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। अब दोस्तों इसमें नोट करके एक चीज़ लिखा गया है जो कि थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िएगा कि मालवा के शकों में अंतिम शासक कौन था? रुद्र सिंह तृतीय था। तो देखिए अंतिम शासक कौन था? रुद्र सिंह तृतीय था। और इनकी दोस्तों हत्या हो जाती है। इनकी हत्या किसके द्वारा होती है? इनकी हत्या होती है गुप्त साम्राज्य के जो शासक होते हैं उनका नाम रहता है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। तो जब मैं पढ़ाऊंगा गुप्त साम्राज्य तो वहां पे मैं पढ़ाऊंगा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बारे में, ठीक है। आप देखिए विक्रमादित्य कौन थे? विक्रमादित्य जो थे वो जो है शक शासक को मार करके भगाए थे। तो विक्रमादित्य की उपाधि ले लेकर के बहुत सारे राजा अपना नाम रखते हैं विक्रमादित्य। तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने क्या किया था? रुद्र सिंह तृतीय को मार करके भगा दिया था, उनकी हत्या कर, भगाया नहीं था, हत्या कर दिया था। और इस खुशी में वहां पूरे मालवा वाले क्षेत्र में चांदी के सिक्के को क्या किया था? शुरू करवाया था। यानी कि चांदी के सिक्के को चलवाया था। चांदी के सिक्के का प्रचलन गुप्त राजा चंद्रगुप्त जो है विक्रमादित्य के माध्यम से जो है होता है। क्यों होता है दोस्तों? क्योंकि ये अंतिम शक शासक रुद्र सिंह तृतीय की हत्या कर देते हैं और उसी की खुशी में चांदी के सिक्कों को क्या करते हैं? चलाते हैं। तो नोट में है, इसको आप एक बार जो है ध्यान रखिएगा। तो आई होप ये चीज़ आपको शक शासक टोटल क्लियर हो गया। तो दोस्तों अब जो है दस मिनट, दस मिनट नहीं बोलेंगे, दो तीन मिनट में मैं पढ़ा दूंगा आपको Pahlav vans के बारे में, पहलव शासक के बारे में, कि कुछ जो है इन शासकों के बाद, शक शासकों के बाद हमारे भारत में पल्लव शासकों का आक्रमण होता है। तो वो ज़्यादा उसके बारे में कुछ जानकारी नहीं लेनी है, तो उसके बारे में भी देख लेते हैं पूरे सिस्टमेटिक तरीके से। तो इसका आप नोट्स बनाते रहिए। और दोस्तों इस पे पीडीएफ पे वर्क मेरा चल रहा है, मैं जो है पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराऊंगा बिल्कुल इमेजिनेशन के साथ, प्रेजेंटेशन के साथ पीपीटी तैयार करवा रहा हूँ दोस्तों। तो वो जो है थोड़ा उस पर वर्क करना पड़ेगा अभी, और उसमें आपको इमेज के साथ मिलेगा। जैसे हम रुद्रदामन पढ़ रहे हैं तो रुद्रदामन की इमेज रहेगी, और रुद्रदामन ने किस तरह से जो है, जैसे मान लीजिए जूनागढ़ अभिलेख लिखा है तो जूनागढ़ अभिलेख कहाँ पर है उसका पूरा पिक्चर रहेगा। यानी कि आप पीपीटी प्रेजेंटेशन जिसको बोलते हैं उस तरह से आप समझ रहे होंगे। तो वो नोट्स जब रहेगी तो आपको बिल्कुल क्या होगी, क्लियरिटी आ जाएगी और अच्छे से जो है समझ में आएगा। तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाइए हमारे टेलीग्राम से जुड़े रहिए। जब भी पीपीटी तैयार होगी मैं आपको क्या करूँगा, प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देख लेते हैं Pahlav vans के बारे में। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, बात करते हैं Pahlav vans के बारे में।
हाँ तो दोस्तों चलिए डिस्कस कर लेते हैं Pahlav vans के बारे में। बहुत ही ज़्यादा कुछ हमें इसके बारे में नहीं पढ़ना है, आपके चैप्टर नंबर 18 में ही छोटा सा दिया हुआ है, उसी के बारे में हम लोग थोड़ा बहुत जानकारी ले लेंगे जो जो लिखा है उसमें, ठीक है। तो यह मूल रूप से ईरान के निवासी थे। अब ध्यान देखिएगा, आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो Pahlav vans के लोग थे वो कहाँ से आए थे हमारे भारत में, तो वो आए थे ईरान वाले इलाके से। तो ध्यान दीजिएगा, they were originally residents of Iran, तो ईरान से ये लोग हमारे भारत पर आए थे, ठीक है। अब जरूरी नहीं था कि सब लोग आक्रमण करने ही आए थे, हो सकता है कुछ लोग चारागाह के लिए आए थे, कुछ लोग व्यापार करने के लिए आए थे और व्यापार करने के बहाने आकर के यहाँ पे राज करने लगे। तो जरूरी नहीं है कि सब लोग आक्रमण के ही उद्देश्य से आए थे। जैसे शक शासक के बारे में हमने पढ़ा तो वो जो है हमें अटैक करने नहीं आए थे, वहाँ पे चारागाह की कमी थी। हमारे भारत और जो है पाकिस्तान वाले इलाके में सिंधु नदी थी, हरियाली बहुत अच्छी थी, तो चारागाह की खोज में वो हमारे भारत पर आए थे और आकर के भारत पर अटैक किए और भारत पर जो है अपना राज्य स्थापित किए। लेकिन उनको भगा दिया गया हमारे भारत के शासकों द्वारा और कुछ जो है कुषाण शासकों द्वारा। यानी कि ओवरऑल हमारे भारत पे लोग अटैक करते हुए आए हैं। तो एक वंश से दूसरे वंश में क्या होता था, लड़ाई होता था, इधर उधर जो है कोई हारता था कोई जीतता था, यही चीज़ें हमारे प्राचीन इतिहास में चलती हुई आ रही हैं। तो Pahlav vans के बारे में ये याद रखना आपको कि ये ईरान से आए थे। इसके प्रमुख शासक कौन थे, फेमस रूलर थे गोंडोफर्निस। तो ये आप याद रखिएगा कि गोंडोफर्निस जो थे वो आपके Pahlav vans के प्रमुख शासक थे। बस इतनी जानकारी रखनी है आपको। अच्छा, एक चीज और था दोस्तों, इन शासकों के समय में एक व्यक्ति आया था ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए। अब दोस्तों कहेंगे कि Pahlav vans में पता नहीं कौन-कौन आया था दूसरे देश से, क्यों उस व्यक्ति का नाम आ रहा है? उस व्यक्ति का नाम इसलिए आ रहा है दोस्तों, उस व्यक्ति का नाम था सेंट थॉमस। क्या नाम था दोस्तों? उस व्यक्ति का नाम था सेंट थॉमस। और वो उसी समय जब Pahlav vans चल रहा था तो हमारे भारत में आया था ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए। इम्पॉर्टेंट इसलिए है दोस्तों क्योंकि उसकी हत्या कर दी गई थी। अब Pahlav vans के माध्यम से उसकी हत्या कर दी गई थी, इसीलिए दोस्तों वो इम्पॉर्टेंट है। आप खुद ही सोचिए दोस्तों, कोई दूसरे धर्म से अगर आ रहा है किसी धर्म का प्रचार करने के लिए, उसकी हत्या कर दी जाएगी तो कुछ तो भाई न्यूज़ बनी जाएगी ना, इम्पॉर्टेंट। तो इसलिए Pahlav vans में आपको ये भी इम्पॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान रखिएगा कि सेंट थॉमस ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए आया था, इन्हीं के शासनकाल में जिसकी क्या कर दी गई थी, हत्या कर दी गई थी। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। यहाँ लिखा नहीं है हत्या कर दी गई थी, तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे कि इसकी क्या हो गई थी, इसका हो गया था हत्या, इसीलिए क्या हो गए थे, थोड़े प्रसिद्ध हो गए थे Pahlav vans के लिए, ठीक है। अच्छा, पहलव राज्य का अंत दोस्तों कुषाणों ने किया था। अब दोस्तों कल की वीडियो स्टार्ट होगी कुषाण के बारे में। तो कुषाण में जो सबसे फेमस राजा होता है उसका नाम होता है कनिष्क, और कनिष्क के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। कनिष्क शक शासकों को भी भगाते हैं, कुछ पहलव वंश के शासक होते हैं उनको भी भगाते हैं। तो याद रखिएगा कि पहलव राज्य का जो अंत हुआ था वो किस कुषाणों के माध्यम से हुआ था, ठीक है। अब आएंगे कुषाण राज करेंगे, फिर उसके बाद दोस्तों दूसरे कोई राज करेंगे। हम लोग हम लोग तो राज वाला ही पढ़ रहे हैं ना, एक लोग आ रहे हैं राज्य कर रहे हैं, फिर एक का अंत हो रहा है, दूसरा आ रहा है राज्य कर रहा है, दूसरे का अंत हो रहा है। तो इतिहास में तो यही सारी चीज़ें पढ़नी है, लेकिन हाँ आप चीज़ों को जब लिंक करके पढ़ेंगे तो आप बोर नहीं होंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, जितना भी पढ़ाया गया है आप जाइए, आप नोट्स भी बनाइए साथ में, साथ में लूसेंट की बुक आप ले लीजिए अगर आपके पास नहीं है अभी, लूसेंट के बुक के साथ रिलेट करके पढ़िए। देखिए लूसेंट के बुक से एक भी चीज़ बाहर नहीं जाएगा दोस्तों। हो सकता है लूसेंट में ये पॉइंट दूसरा पॉइंट आठवें पॉइंट पे लिखा हो, मतलब लिंक करके मैंने चीज़ों को बना दिया है। लूसेंट से बाहर नहीं है और लूसेंट के मतलब अंदर ही है सब कुछ। I hope आप समझ रहे होंगे मेरी बातों को। और दोस्तों इस पे काफ़ी मेहनत हो रही है, अगर मेहनत पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने मित्रों के साथ शेयर करिए जितने भी बच्चे कंपटीशन लेवल की तैयारी करते हैं, और सब्सक्राइब करिए ताकि जो है मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको तुरंत जो है चीज़ें मिल जाएँ। इस चैनल पे नोटिफिकेशन के बारे में बताता हूँ, कोई अपडेट आती है नोटिफिकेशन की उसको भी मैं तुरंत अपलोड करता हूँ। तो कैसी लगी ये वीडियो अपना फीडबैक जरूर दें कमेंट करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कुषाण के बारे में पढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।